लगातार बढ़ती महंगाई और प्रदूशन से एंट भठा मालिकों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लगातार बेगुसराय, लखीसराय समेट कई जिलों के एंट भठा मालिकों ने हिस्सा लिया है। कहा कि वर्तमान में कोईला का दाम सात्वें आसमान पर चड़ गया है। जिसके कारण एंट भठा मालिकों के उपर इसका खासा असर हो रहा है। इसलिए दिल्ली से बुलाए गए इंजिनियरों के माध्यम से सभी इट संचालकों के साथ एक दिवसिय प्रशिक्षन कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। जिसमें लोगों को कोईला बचत एवं प्रदूशन कम करने को लेकर लोगों को जागरू किया जा रहा है। इसलिए कोल खपत कम होगा जिससे कोल कपत कम होने से आपको परदूशन में भी कमी आवी और जब कोईला कम लगेगा जो आज के दर में 10,000 से कोईला सीधे 24,000 परती हजार हो गई है या इंट मुल्य भी सस्ता होगा साथ ही साथ जो इंट निर्माताओं को एक कोल बचत होन इसलिए निर्माताओं से लगे हुए जितने भी हमारे बिहार के बंधू है तो सब के बेरोजगारी की समस्या बढ़ रही है तो समस्या तो है सरकार को इस पर गंभी रूप से सोचना चाहिए यह बिहार इप निर्माता संग की तरफ से हो रहा है और बिहार कंट्रोल बोर्ड के अनुमती से हो रहा है और इसमें मुख्यू दे से हम लोग कि कम से कम कोईला जले और कम से कम परदूसन हो और सच्छतर तक्नीक में जो भी हम लोग भठा परिवर्तन किये हैं वो बेहतर इसमें आये हैं जमूई से आये हैं जहानाबाद से आये हैं पटना जिला से आये हैं बेगू सराय से आये हैं नवादा से आये हैं नलंदा के हैं तर फाइदा क्या होगा इससे इससे फाइदा होगा पोल का बचत और कम परदूसन दो चीज़ तो मुख बचत है इसमें और क हम पर्दूसन.